Sony WH-1000XM5, brand new headphones है Sony के and one of the best जो इनके headphones आते तभी तक जो की XM4 थे जिनको मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ और पिछली हर वीडियो में मैंने यही headphones suggest किये हैं तो आज उनका जो successor है हमारे पास आ गया है तो आज इस वीडियो में unboxing and अपने first impressions दूँगा जो review video है वो कुछ ही दिनों में आपके लिए आ जाए है क्योंकि मैं इसको detail में test करना चाहता हूँ XM4 जो है वो मेरे favorite headphones है आप सब को पता ही है AirPods Max से भी जादा जो मैं use करता हूँ वो Sony के XM4 को करता हूँ तो ये जो नए headphones है कितने जादा better है ये review में पता चलेगा बड़ यहाँ पे आज आपको design दिखाने वाला हूँ और अपने first impressions दूँगा कि क्या मुझे लगता है ये वाले headphones के बार में तो सबसे पहले अगर box की बात करें तो box का design भी थोड़ा सा change है थोड़ा बड़ा box है पहले के comparison में और इस बार नया design दिख रहा है जो कि आपको box के उपर ही दिख रहा होगा backside की भी बात करें तो नया design जैसा Bose के 700 headphones में आता है वैसा सा कुछ design यहाँ पे अब Sonic XM5 में भी मिल रहा है तो उपन कर लेते हैं and that's it 1000X series Sony के जो naming है वो बहुत ही अजीव है यार बहुत लंबे लंबे नाम है तो सबसे उपर ही है यहाँ पे एक case और इसके लावा box के अंदर कुछ भी नहीं यहाँ पे क्या है यह है कुछ product manuals I believe तो हंजी यह है हमारे कुछ product manuals जो हमें headphones के साथ मिलते हैं सबसे पहली चीज यहाँ पे case के बारे में जो आप देखोगे जो material है वो बिल्कुल same ही है बट case का size आप देख सकते हो जो black में है यह है हमारा XM4 और इस तरफ है XM5 क्योंकि अब जो headphones है वो फोल्ड नहीं हो सकते हैं तो काफी बड़ा case मिल रहा है headphones है इनको आप किसी भी तरीके से फोल्ड नहीं कर सकते हो तो travel bag में अब ज़्यादा जगा यह वाले जो headphones है है हमारा इसके अंदर देखते हैं यहाँ पे एक hidden सा storage compartment भी है जिसके अंदर आपकी cable है अगर आप wide headphones यूज करना चाहते हैं उसके अलावा है USB A to USB C cable आपके headphones को charge करने के लिए headphones जो है हलके है XM4 के comparison में हाथ में उठाते ही पता चल गया और यहाँ पे इस बार जो यह नया leather material मिला है air cup के उपर यह काफी जादा soft है पहले के comparison में और जो headband है यह काफी slim हो गया है पहले के comparison में तो साथ के साथ दिखाता भी रहता हूं तो आप देख सकते हो size difference जो है यहाँ पे तो यह एक cheese है जो मैंने notice की है और यहाँ पे दो color मिलते है एक color अभी आप यह देख रहे हो adjust करते हैं तो एक बार अगर मैं करकर दिखा हूं यह पुराने वाले तो यह पहले अवास थी अब बिल्कुली silent है कोई अवाज ही नहीं है और इसके अलावा जैसे मैंने कहा जो air cups है वो बहुत जादा soft है सारी जगा पे जो leather यूज हो है वो काफी जादा soft है fold नहीं हो सकता बट जितना वर्जी बड़ा आपका सेरो अराम से फिट आ जाएंगे और काफी बड़े यह वाले headphones जो हो जाते हैं उसके अलावा एक चीज जो बहुत ही main difference है जो XM4 में था XM3 में नहीं था तो यहाँ पे on and off वाला जो आपका sensor रहता है headphone के अंदर ही आपको यहाँ पे देख रहा है जो cut out है बट XM5 के अंदर वो जो चीज है गायब है और उसके अलावा क्या नए advances है तो सबसे बहले battery life जो है वो बिलकुल सेम है 30 hours की यहाँ पे पहले जो XM4 था वहाँ पे सिर्फ हमें 4 mic total मिलते थे बट यह वाले XM5 के अंदर 4 mic per ear cup है उसके अलावा XM5 के अंदर नए beam forming microphones है calls के लिए ताकि आपकी जो call quality है वो better रहे तो left वाला जो headband है यहाँ पे आपको mics देख रहे है उसके अलावा active noise cancellation button ambient sound वाला बटन जो है वो जैसा sony का रहता है वैसे ही है on up button bluetooth pairing button 3.5 mm port अगर आप wired headphone की तरह इंको use करना चाहते हो माइक्स जो है काफी सारे है एक आपको top में मिल रहा है दूसरा है नीचे और sides की बात करे तो यहाँ पे 2 mics आपको देख रहे हैं सेम रहेगा right वाले ear cup के लिए यहाँ पे भी चार mics आपको मिल रहे हैं यहाँ पे आपका USB C port मेल रहा है आपके headphones को charge करने के लिए उसके साथ ही है कौर माइक आपकी calls के लिए और यहाँ पे एक नई चीज जो मैंने अभी-अभी realize की कि यह जो headphones है अगर आप इनको इस तरीके से गले में रखते हो travel के time के obviously ऐसे ही रहते हैं आपके headphones तो यह अंदर की side को fold करते हो तो कु आपकी अपने अपनी preferences होती है मुझे लगा एक चोटी सी चीज है जो matter करती है तो बताना चाहिए अब अगर मैं fit वगेरा की बात करूं तो बहुत ही जादा comfortable and light है और यह जो earcups है XM5 के, XM4 से बड़े है तो fit जो है बहुत ही अच्छा है अगर आप long flights के उपर भी जाते ह तो यह जो headphones है आपको बहुत ही comfort देने वाले हैं आप अराम से movies वगेरा जो है वो enjoy कर सकते हो बहुत ही हलकी यह वाले earbuds है देखने में भी अच्छे लग रहे है और दो color मिलते हैं जासे मैंने का अब अगर price की बात करूं तो price जो है वो है 399.99 US dollars 38 dollar लगा है tax और क्योंकि मैं मैंने best buy से खरीद है तो best buy की receipt है मैं आपको दिखा देता हूँ काफी लोग सोचते है कि sony ने बेजा बट sony ने बेजा मैंने खुद ही खरीद है रिव्यू का आपको वेट करना पड़ेगा और ये थी मेरी वीडियो unboxing and first impressions sony xm5 के तो first impressions की बात करूं तो एक अच्छे headphones है दिखते अच्छे है फोल्ड नहीं होते इस चीज ने disappoint किया है उसके अलावा सारी चीजे जो है अच्छी है जो air cups है वो बहुत ही comfortable है थोड़े से म मिल जाएंगे जो कि अपने हाप में बहुत ही अच्छी deal है इतना बड़ा कोई मुझे improvement लगी भी नहीं xm5 में तो review का बसम मैं wait करता हूं थोड़े दिन इनको मैं test करता हूं और इसके बाद ही मैं better आपको बता पाऊंगा तो आपको ये वीडियो कैसे लगी और कौन सा है आपका favorite xm4 xm5 या इसके लावा कोई और brand जो आप use करते हो तो मुझे बताओ comments पे मुझे रहेगा आपके comments का इंतजार ये वीडियो पसंद आई है तो like करो share करो channel को subscribe नहीं किया तो channel को करो subscribe review xm5 को आप कुछी दिनों में आने वाले है और इसके अलावा भी कोई भी topic के ऊ चाहते हैं तो comment करो जितना जल्दी होगा वीडियो लेकर आउंगा आपके लिए और अभी सी note के साथ वीडियो करता हूं खतम मिलूंगा आपसे next video में तब तक के लिए take care bye bye